नमस्कार साथियों। साथियों, भारत देश की राजनीति किधर जा रही है? क्या केवल हिंदुत्व के आसरे 2024 का लोकसभा चुनाव होगा या फिर बुनियादी समस्याओं को भी कोई उठाएगा? यह भारतीय जनता पार्टी की पूरी कोशिशें रही है, पूरी रणनीति रही है कि 22 जनवरी 2024 को होने वाले राम मंदिर के उद्घाटन के ऊपर ही विपक्ष को घेर लिया जाए। और पिछले कुछ दिनों पहले जिस तरीके से, पिछले दिनों जिस तरीके से सनातन के मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी ने बीजेपी और आरएस, आरएसएस मुखर रही है, उससे साफ़ स्पष्ट होता है कि भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी इसी नौका के ऊपर सवार होकर के चुनावी वैतरणी पार करना चाहती है। और शायद इसीलिए भी राम मंदिर के उद्घाटन के भीतर भी उन्होंने राजनीति किया। क्या ये सच में धार्मिक समारोह है क्या? क्या इसके भीतर राजनीति की कोई गुंजाइश है क्या? लेकिन ऐसा हो रहा है, ऐसा किया जा रहा है। ये बात हमें केवल हम ही नहीं कह रहे हैं, ये बात विपक्ष नहीं कह रहा है, बल्कि ये बात वो सारे संगठन कह रहे हैं जो राम मंदिर के आंदोलन के भीतर उसके स्थापना में शामिल रहे चाहे उसके भीतर हिंदू महासभा हो या निर्मोही अखाड़ा हो, या फिर ये कहे कि रामलला विराजमान हो। ये सारे वो संगठन हैं जो कि राम मंदिर ट्रस्ट के ऊपर ये आरोप तक लगा रहे हैं कि उद्घाटन के भीतर ही, उद्घाटन में भी राजनीति की जा रही है, सियासत किया जा रहा है। निसंदेह प्रधानमंत्री नरेंद्र दामोदर दास मोदी को ये अधिकार है कि वो उद्घाटन में शामिल हो, लेकिन फिर अगर आप हिंदू महासभा का वो लेटर अगर देखिएगा जिसके भीतर ये सीधे वो आरोप लगाया गया कि इन तीनों संगठनों की उपेक्षा की गई है। निर्मोही अखाड़ा जिसने पूरी लड़ाई लड़ी है, पूरी कानूनी लड़ाई लड़ी है, रामलला विराजमान और हिंदू महासभा एक ऐसे संगठन है जो ये कह रहे हैं कि राम मंदिर के उद्घाटन में केवल और केवल राजनीति की जा रही है और इसके अलावा कई और महात्माओं की वीडियो और जो है सोशल मीडिया पे और उनका जो इंटरव्यू है, उस वो भी आरोप लगाते थे कि ये शुभ लग्न में प्राण प्रतिष्ठा नहीं हो रही है। ये भी आरोप लगा कि कोई भी व्यक्ति जो यजमान हो उस उसकी पत्नी ठीक बैठ सकता है, लेकिन मोदी जी अकेले ये काम कर रहे हैं। वो बात अलग है कि बाद में ये ऐसा पता चला कि गर्भगृह में उस समय पाँच लोग उपस्थित होंगे, नरेंद्र मोदी, योगी आदित्यनाथ, मोहन भागवत, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल और मंदिर के मुख्य पुजारी, यानी पाँच लोग मंदिर में उपस्थित होंगे। लेकिन वे कई महात्मा ये भी आरोप लगाते हैं कि 2024 के लोकसभा चुनाव के मद्देनजर अगर देखें, ये उद्घाटन समय के पूर्व ही हो रहा है, यानी शुभ लग्न में नहीं किया जा रहा है। अब इसकी और।
और मतलब अंदर से कहते हैं ना, राजनीतिक परिस्थितियाँ क्या है इसके भीतर। चंपत राय जो राम मंदिर के ट्रस्ट के जो चंपत राय अध्यक्ष हैं, जो भी आमंत्रण पत्र उनके द्वारा भेजा गया है, उसके भीतर ही आप अगर देखिएगा, लाल कृष्ण आडवाणी और मुरली मनोहर जोशी को पत्र भेजने के साथ ये भी निवेदन कर दिया गया कि वे वहाँ नहीं पहुँचे। ये लगभग कहीं ना कहीं उन तमाम लोगों के लिए जो गणमान्य हैं, जो वरिष्ठ हैं, उनको ऐसे न्योते के साथ इस तरह की बातें भी कही गई हैं। लेकिन कांग्रेस पार्टी के दो बड़े दिग्गज और वरिष्ठ लोगों को भी आमंत्रण किया गया है, भेजा गया है, श्रीमती सोनिया गांधी को और मल्लिकार्जुन खड़गे को। लेकिन उनके साथ ऐसा नहीं लिखा गया, ये बिल्कुल नहीं कहा गया कि वो भी उम्रदराज है और उनको इस कार्यक्रम के भीतर शामिल नहीं होना चाहिए। और जैसे ही कांग्रेस पार्टी को यह आमंत्रण पत्र भेजा गया, गोदी मीडिया के तमाम एंकर, तमाम और स्वतंत्र पत्रकार जो हैं, मतलब कहते हैं ना सो कॉल्ड पत्रकार, जिनकी पत्रकारिता को हर कोई समझ रहा है कि वो कहाँ बैठ करके, किसकी गोदी में बैठ करके पत्रकारिता किया करते हैं, वो उनका कहना होता है कि अब तो कांग्रेस पार्टी फंस गई। सवाल यहाँ पर उठता है कि क्या कांग्रेस पार्टी को कभी किसी धर्म से, किसी संप्रदाय से कोई विरक्ति रही है क्या? कभी किसी समुदाय से उसने कभी कोई दूरियाँ बनाई है? नहीं। कांग्रेस पार्टी हमेशा से सर्वधर्म समभाव की बात करती रहती है। वो गांधी जो कांग्रेस पार्टी के आंदोलन के ज़रिए आज़ादी के मुहाने तक देश को पहुंचाते हैं। जब नाथूराम गोडसे जो हिंदू महासभा का सदस्य होते थे, जो पहले आरएसएस का सदस्य रह चुके थे, वो जब तीन गोलियाँ उतार देते हैं महात्मा गांधी के शरीर में, तो गांधी तीन बार राम का नाम लेते हैं और उसे माफ़ी भी दे देते हैं। वो कांग्रेस पार्टी जिसके सबसे बड़े दिग्गज और इस देश के राष्ट्रपिता कहे जाने वाले महात्मा गांधी का प्रार्थना में शामिल था, उसके भीतर ईश्वर अल्लाह एक नाम, राम, ईश्वर, अल्लाह, खुदा, गॉड, ये सारे एक ही ईश्वर के नाम थे। और शायद इसीलिए गांधी के उस मनोभाव को वो संविधान में शामिल किया गया, सभी धर्मों का समान आदर, सत्ता का एक ही मतलब ये तय कर दिया गया। लेकिन आज कहीं ना कहीं खुले तौर पर भारतीय जनता पार्टी आरएसएस हिंदू राष्ट्र की बात करती है, हिंदू धर्म को विशेष तवज्जो देने की बात करती है और कांग्रेस के ऊपर मुस्लिम तुष्टिकरण का आरोप लगाते। क्या मुसलमानों के डर के वजह से कांग्रेस पार्टी नहीं जाना चाहती? नहीं, बिल्कुल नहीं।
लेकिन ये पत्रकार जो है, जो गोदी मीडिया के एंकर है, सो कॉल्ड जो पत्रकारिता करते हैं, इस तरह से कांग्रेस पार्टी के ऊपर आरोप लगाने लगाने पे बिल्कुल आमदा होते हैं कि किसी भी तरीके से कांग्रेस के साथ ही चस्पा कर दिया जाए कि वो मुसलमानों का एक ही मतलब तुष्टिकरण करती है, मुसलमानों के डर की वजह से वो मंदिर नहीं जाना चाहती है। लेकिन इसी के ऊपर एक सवाल बन जाता है कि क्या इस मंदिर के आंदोलन के सबसे बड़े ध्वजवाहक पार्टी के जो इस समय नेतृत्व करता है उद्धव ठाकरे, जो शिवसेना के हैं, उन उद्धव ठाकरे को आमंत्रण क्यों नहीं भेजा गया? जब उस आंदोलन के तरफ अगर बात करें, जब 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बाबरी मस्जिद ढाई गई थी, उसके पहले अटल बिहारी वाजपेयी हो, लाल कृष्ण आडवाणी हो या बीमा कटियार हो, उमा भारती हो, तमाम लोग जो भी शामिल थे, जिन्होंने कार सेवकों को उत्साह दिया था, जिन्होंने कहीं-कहीं नेतृत्व किया था उसका। साध्वी पीताम्बराव उसमें थी। अटल बिहारी वाजपेयी का वो भाषण काफी लोकप्रिय हुआ था कि जमीन को समतल करना होगा, लेकिन जैसे ही कार सेवकों के द्वारा उस मस्जिद को ढा दी गई, ये सारे के सारे लोग भाग गए। इन्होंने अपनी जिम्मेदारी लेने से इनकार कर दिया। अटल बिहारी वाजपेयी हो या आडवाणी हो, यहाँ तक कहने लगे वो तो कार सेवकों को रोकना चाह रहे थे, यानी उस जिम्मेदारी से उन्होंने पल्ला झाड़ लिया, झाड़ लिया, बच के निकल गए। ये तो उन, उनकी पुरानी हरकतें रही थी। लेकिन एक व्यक्ति उसमें था, उसके भीतर एक व्यक्ति था, उसका नाम होता है उद्धव ठाकरे के पिता बाला साहब ठाकरे, शेर दिल इंसान, जिसने ये कहा था कि मैं अपनी जिम्मेदारी लेता हूं बाबरी मस्जिद को ढाने को, और उस पूरे राम मंदिर की आंदोलन को वो व्यक्ति खुले तौर पर लीड कर रहे थे। सवाल उठता है कि क्या राम मंदिर ट्रस्ट ने उद्धव ठाकरे को आमंत्रण क्यों नहीं भेजा? अगर सच में ये हिंदुत्व की विजय पताका अगर है, अगर ये हिंदुत्व का पूरे तरह से कहे अगर, तो हिंदुत्व को प्राप्त करने का अगर नजरिया है, ये हिंदुत्व के जरिए राम मंदिर स्थापित अगर हुआ है, तो फिर उद्धव ठाकरे को भी आमंत्रण क्यों नहीं दिया गया और कांग्रेस को क्यों दिया गया? क्योंकि कांग्रेस को फंसाना है, कांग्रेस को राजनीतिक रूप से, सियासी रूप से कहीं पर प्रश्न चिन्ह लगवाना है। ना तो अभी तक कांग्रेस की तरफ से ना आने न जाने कोई तरह की नजरिया पेश नहीं हुई, कोई खबरें नहीं आई है। संकेत ऐसे भी आ रहे हैं कि सोनिया गांधी जाएंगी तब क्या होगा इसका, यानी ये कहे कि आप केवल और केवल मंदिर के नाम पर राजनीति करना चाहते हैं, इसके अलावा कोई उद्देश्य नहीं, आपका धर्म का, आपका आस्था का, आपके राम के प्रति भक्ति का कोई उद्देश्य नहीं।
आपका एकमात्र है तो केवल किसी भी तरीके से कांग्रेस पार्टी को, विपक्ष को राम मंदिर के आश्रय इस सवाल पर घेर लिया जाए। अगर कांग्रेस पार्टी के नुमाइंदे नहीं पहुँचते तो पूरे देश के भर में प्रचार चलाया जाएगा कि देख लीजिए, कांग्रेस पार्टी के लोग तो हिंदू धर्म के विरोधी है, राम के विरोधी है। लेकिन ये पार्टी क्या ये कहेगी कि आडवाणी राम विरोधी है? ये पार्टी ये कहेंगे कि क्या हिंदू महासभा रा, राम विरोधी है जिन्होंने बहिष्कार किया है? क्या ये कह सकते हैं कि निर्मोही अखाड़ा जो है वो राम विरोधी है? कहेंगे नहीं। इसी से बात स्पष्ट होता है कि राम मंदिर का उद्घाटन भी केवल राजनीतिक पर्पज से किया जा रहा है, इनकी कोई आस्था नहीं है। कांग्रेस को फंसाने की एक चाल है। उद्धव ठाकरे को आमंत्रण नहीं भेजा गया, ये भी सवाल तो बार बार उठाया जाएगा, क्योंकि असली अगर कोई इसका हकदार बनता है उस पूरे आंदोलन का जिसने उस कल गुनाहों की ज़िम्मेदारी ले ली थी, बाला साहब ठाकरे, उनके बेटे उद्धव ठाकरे को, उनके पार्टी को, शिवसेना को आमंत्रण क्यों नहीं दिया गया? और उस पार्टी के साथ क्या क्या लोगों ने शिवसेना को ठिकाने लगाया? पहले उद्धव ठाकरे को मुख्यमंत्री बनाने की तैयार रही उस महाराष्ट्र के भीतर। जब उद्धव ठाकरे को कांग्रेस ने और एनसीपी ने मुख्यमंत्री बनाया तो उसकी पार्टी को ही तोड़ दिया। यह हिंदुत्व की ध्वजवाहक है। या फिर ऐसे राजनीतिक करने आता है, विशुद्ध राजनीतिक। भारतीय जनता पार्टी तो वो भी है जो कि जो जम्मू कश्मीर की उस पार्टी के साथ गठबंधन कर लेती है जिसके ऊपर ये आरोप लगाते थे कि ये आतंकवाद को प्रोत्साहन करते, आतंकवाद का समर्थन करते। उस पार्टी को भी ये जम्मू कश्मीर के भीतर आम समर्थन देते हैं, मुख्यमंत्री बनवाते हैं, लेकिन उस उद्धव ठाकरे को मुख्यमंत्री नहीं बनाते हैं जो हिंदुत्व का ध्वजवाहक रहा, जिसके पिताजी ने बाबरी मस्जिद के विध्वंस की ज़िम्मेदारी ली। ज़ाहिर तौर पे ये बताता है कि भारतीय जनता पार्टी हो, नरेंद्र मोदी हो, आरएसएस हो या फिर राम मंदिर ट्रस्ट हो, जिसके ट्रस्ट में नौ लोगों में से आठ लोग ब्राह्मण, केवल एक दलित, ओबीसी को कोई जगह नहीं दी गई, किसी स्त्री को कोई जगह नहीं दी गई। वो जब उद्घाटन समारोह अगर कर रहे हैं तो फिर क्यों चुनिंदा लोगों को ही वहाँ पे बुलाया जा रहा है? उन लोगों को ही क्यों दरकिनार कर दिया जा रहा है जो उस आंदोलन में शामिल है? और कांग्रेस की फंसाने की ये चाल क्या कामयाब होगी? क्या देश के लोगों को आँखों में सब कोई धूल झोंक सकता है क्या? नहीं। कांग्रेस पार्टी के लोग पहुँचेंगे, ये कहीं ना कहीं तय सी बात है। मल्लिकार्जुन खड़गे भी जाएँगे, सोनिया गांधी भी जाएँगे, हो सकता है कि दो में से कोई एक ही जाए।
तो ऐसे में आपकी राजनीति क्या काम करेगी? लेकिन ये सारे सवाल तो कांग्रेस पार्टी भी करेगी, देश के लोग भी करेंगे। हो सकता है कि पत्रकार के लोग ना करें ये सवाल। एक दो महासभा ने आने से इनकार क्यों किया? क्यों ये आरोप लगाया कि आपने निर्मोही अखाड़ा, हिंदू महासभा, रामलला ब्रिजमान, ये सब क्यों ऐसे बोल रहे हैं? सब राजनीतिक पर्पज से क्यों किया जा रहा है? ये भी सवाल हो सकता है कि उद्धव ठाकरे को बुलाने से क्यों हिचक रहे हैं? उद्धव ठाकरे को क्यों नहीं बुलाया? शिवसेना को क्यों बहिष्कार किया गया? जो उस पूरे आंदोलन में कहीं ना कहीं शामिल है। बहरहाल देखते रहिए, मंदिर नहीं, इनके लिए चुनावी राजनीति है और उस चुनावी राजनीति मंदिर के आश्रय 2024 के लोकसभा चुनाव में जाना है। और देखिए, जय हिंद।